हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम हरविंदर पाल वर्मा, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel KRV Tech में।
इस वीडियो
आपने मेरे टाइटल को देख ही लिया होगा, YouTube thumbnail को भी देख लिया होगा कि मैं आज की इस वीडियो में आपको क्या मैं आपको ये बताऊंगा कि अगर आप YouTube channel पे नए हो, आपने नया channel क्रिएट किया है, तो आप उस monetization को कैसे enable करोगे, आप monetization को कैसे एक्टिवेट कर सकते हो।
बताने
तो इसमें करना क्या होगा, सबसे पहले आपको 4000 घंटे जो हैं YouTube की पॉलिसी के मुताबिक वो कंप्लीट करने हैं और 1000 सब्सक्राइबर आपको कंप्लीट करने होंगे। उसके बाद क्या होगा कि आपका जो channel है वो YouTube के रिव्यू सेक्शन में चला जाएगा और उसके बाद वो रिव्यू जब करेंगे उसमें वो आपके channel को कम्प्लीटली देखेंगे कि वो आपका channel पूरी तरह से neat and clear and clean है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा स्टेप बाय स्टेप अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे कि आपने monetization को कैसे enable करना है, आप क्रिएट करते ही अपने channel को monetization को enable करना है या नहीं करना है, या फिर आप अपने जो पॉलिसी है 4000 आवर्स की और 1000 सब्सक्राइबर की उसको कंप्लीट करने के बाद enable करना है।
तो उसको
ये आपकी मर्ज़ी है कि आप जैसे भी चाहो उसे enable कर सकते हो। अगर फ्रेंड्स आप मेरी मानो तो आप पहले ही जैसे ही channel बनाते हो उस समय ही आप अपनी monetization को enable कर सकते हो। इससे क्या होगा फ्रेंड्स, कितने हो गए हैं और कितने पेंडिंग है, तो आप प्लीज़ monetization को अभी enable कर लेना। अगर आप youtube channel पे नए हो, आपने नया channel क्रिएट किया है, और अगर मेरे कई फ्रेंड्स ने channel monetization जो enable कर लिया है तो प्लीज़ तब भी आप मेरी इस वीडियो को देखिएगा, ताकि इस वीडियो में आप शायद आपको कुछ अलग सीखने को मिले, शायद आपने कोई ऐसी मिस्टेक की हो वो उसको सुधारने का आपको मौका मिले। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपने कोई गलती की होगी, लेकिन फिर भी आप मेरी इस वीडियो को लास्ट एंड तक देखना ताकि आप उसमें कुछ आपको सीखने को मिल सकता है, आप उस मिस्टेक को सुधार सकते हो अगर आपने की है तो। तो फ्रेंड्स वीडियो को देखते रहिए। फ्रेंड्स मैं हरविंदर पाल वर्मा स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel KRV Tech। अगर आप मेरे channel पर नए हो तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही कई तरह की जानकारी वाली वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ ताकि वो आपके पास डायरेक्टली नोटिफिकेशन के थ्रू पहुँच सके, उसको आप सबसे पहले देख सको, क्योंकि मेरी जो वीडियोज़ होती है बहुत ही इन्फॉर्मेशन वाली होती है।
अगर आप मेरे channel पे नए हो तो प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही कई तरह
तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। सो फ्रेंड्स हम आ गए हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पे। ये मैंने अपने फ्रेंड का channel ओपन करके रखा हुआ है। आपने क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके आपने लॉगिन वहाँ यहाँ पे करना है, और आप यहाँ चाहो तो स्मार्टफोन से भी लॉगिन कर सकते हो। क्रोम ब्राउज़र में जाकर आपने इसको डेस्कटॉप मोड में ओपन करना है। इसके बाद आप अपने channel के लोगो पर जाइएगा, वहाँ से आपने क्रिएटर स्टूडियो को ओपन करना है। ठीक है, तो आपको क्रिएटर स्टूडियो को ओपन करने के लिए अपने channel के लोगो पे जाना है, वहाँ से आपने सेलेक्ट करना है YouTube studio beta.
फ्रेंड्स, आपका बीटा स्टूडियो में क्रिएटर स्टूडियो ओपन हो जाएगा, लेकिन आपने बीटा वर्जन में नहीं, क्लासिक क्रिएटर स्टूडियो में जाना है। इसका जो ऑप्शन है आपको नीचे देखने को मिलेगा जो कि है क्रिएटर स्टूडियो क्लासिक। इसको आपने प्रेस करना है। यहाँ पे कहीं पे भी आपने टिक लगाकर इसको सबमिट करना है। अब आपका क्या होगा कि जो आपका channel है वो क्रिएटर स्टूडियो में ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब क्या है कि जब आपका क्लासिक स्टूडियो में ओपन हो जाएगा तो इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने सिंपल सा channel पे जाकर क्लिक करना है। स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, ध्यान से देखिए, ठीक है। तो channel को ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको monetization का सेक्शन देखने को मिलता है, जहाँ पे आपको इनेबल की एक ऑप्शन मिलती है, ठीक है। पर आपको सिंपल सा प्रेस करना है। फ्रेंड्स, इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाएगा। यहाँ से आपका सारा प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो दोस्तों, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा फर्स्ट ऑप्शन जो है वहाँ पे आपने क्लिक करना है। यहाँ पे शो कर रहा है स्टार्ट, स्टार्ट पे क्लिक करिए। स्टार्ट पे क्लिक करके इन सब पे आपने टिक लगाना है, टिक लगा करके, ठीक है। तो यहाँ पे आपने करना है I accept. तो फ्रेंड्स, I accept करने के बाद यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आ जाएगा ग्रीन टिक। अब देखिए, चार प्रोसेस कंप्लीट करने, जिसमें से एक कंप्लीट हो चुका है। दूसरा है एडसेंस का, जिसमें आपने साइन अप करना है। क्या है कि आपको एडसेंस वाले स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है, जिसमें क्या होगा कि रीडायरेक्ट हो जाएगा एडसेंस के अकाउंट की तरफ, ठीक है, जहां से एडसेंस अकाउंट बनाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको वेरीफाई करने के लिए आएगा, यहाँ पे आपने वेरीफाई करना होगा। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप अकाउंट अपना वेरीफाई कर दोगे, यहाँ पे आपको monetization का ऑप्शन आएगा। यहाँ पे आपको नेक्स्ट करने का ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपने क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको ईमेल आईडीज़ देखने को मिलेंगे। जो आपने क्या करना है कि उसी ईमेल आईडी से आपने अपना अकाउंट ओपन करना है जिस अकाउंट आईडी से आपका channel बना हुआ है। से मैं अपना उसी ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ जिससे मेरा channel बना हुआ है। फ्रेंड, आप देख सकते हो ये रीडायरेक्ट हो जाएगा गूगल एडसेंस के खाते पे। गूगल एडसेंस का अकाउंट यहाँ पे ओपन हो गया है। यहाँ से आपका channel का URL automatically select कर लेगा। यहाँ से आपने ऊपर वाले दो ऑप्शंस को चेक मार्क लगाना है, वो आपकी मर्जी है, चेक मार्क लगाना ये नहीं लगाना। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने कंट्री को सिलेक्ट करना है। मैं इंडिया से हूँ तो मैं अपनी इंडिया कंट्री जो है सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद आपने, अगर आप किसी अदर कंट्री से हो तो आप अदर कंट्री सेलेक्ट कर लेना। यहाँ पे इंडिया सेलेक्ट करने के बाद नीचे जाओगे, यहाँ पे आपको रिव्यू आएगा टर्म्स एंड कंडीशंस का, चाहो तो रीड भी कर सकते हो। रीड करने के बाद यहाँ पे टिक लगाना है। Then आपको क्रिएट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। करने के बाद फ्रेंड्स, आपके सामने एक फॉर्म ओपन हो जाएगा जो कि आप देख सकते हो अभी लोडिंग हो रहा है। गेट स्टार्टेड करने के बाद अभी आप देख सकते हो ये ओपन हो रहा है। ये देखिए, ये ओपन हो चुका है। और इस फॉर्म में फॉर्म को आपने केयरफुली भरना है और आपने वही एड्रेस भरना है जो कि आपके आधार कार्ड पे दिया गया है, वही सब कुछ आपने यहाँ पे फिल करना है, वैसा अलग कुछ नहीं करना कि आके आपको एडसेंस की तरफ से कोई दिक्कत ना आए और आपका अकाउंट जो है प्रॉपरली सही तरीके से चले। तो मैं यहाँ पे वही सब कुछ फिल करूँगा, तो उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है। क्या करना है, जब आप सारा एड्रेस यहाँ पे फिल कर दोगे उसके बाद आपने क्या करना है, जो सारी इन्फॉर्मेशन देने के बाद अपना जो मोबाइल नंबर है यहीं पे आपने एंटर करना है, जो आपका चल रहा है करेक्टली जो नंबर है, कि जो आपका गूगल एडसेंस का पिन जब आएगा तो उसी नंबर पर आए।
तो इससे क्या होगा कि जो कोरियर वाला या पोस्ट ऑफिस वाला आपके घर पर लेके आएगा तो इस नंबर से अगर आपका एड्रेस सर्च नहीं हो रहा है तो इस नंबर पे कॉल करके वो आपके पास पहुंच सकता है। दोस्तों यहाँ पे जो अपना नंबर है, पर्सनल नंबर, वो देना ज़रूरी है कि कोई नहीं देता है। तो यहाँ पे आपने सारी डिटेल देने के बाद मोबाइल नंबर ज़रूर एंटर करना है। सारी डिटेल देने के बाद आपने सिंपल सा यहाँ पे करना है सबमिट पर क्लिक। सबमिट करने के बाद ये चला जाएगा youtube के रिव्यू सेक्शन में और उसके बाद आपने क्या करना है, monetization को ऑन करना है। फिर रीडायरेक्ट टू your host, तो यहाँ पे आपने होस्ट पे क्लिक करना है। जो है आपका गूगल एडसेंस का अकाउंट क्रिएट हो चुका है। तो एक बात आपको याद रखनी है, जो भी आधार कार्ड के ऊपर डिटेल है वही आपको देनी है। तो देखिए यहाँ पे एडसेंस अकाउंट रिक्वेस्टेड हो गया है। तो यहाँ से को सेट monetization के ऊपर क्लिक करना है। तो उसके बाद सेव पे क्लिक करना है। ये सेव कर दीजिएगा तो आपका क्या होगा, यहाँ पे तीनों पे टिक लग जाएगा। देख सकते हो यहाँ पे चौथे नंबर पे आपकी सारी डिटेल शो कर रहेगा कि आपका सब्सक्राइबर कितना है और आवर्स कितने पेंडिंग हैं। तो अभी आप देख सकते हो इस channel को 16 आवर्स हुए हैं, जो कि अभी 4000 घंटा चाहिए और सब्सक्राइबर 50 हुआ है, वो भी 1000 चाहिए। फ्रेंड्स ये चला गया है और मेरा monetization enable हो चुका है। जैसे ये दोनों क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाएगा, ऑटोमेटिकली चला जाएगा रिव्यू पे। तो कंप्लीट होने के बाद ये monetization enable हो जाएगा। तो आप वहाँ पे जाके अपना मोनेटाइजेशन का channel जो है इनेबल कर सकते हो। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो था, मैंने बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही बारीकी से आपको समझाया है। तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, लोगों से शेयर कर देना और अपने भाई को सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब ज़रूर करना। जय हिंद, वंदे मातरम।